बदले बदले से सरकार नजर आ रहे हैं, क्या मुख्यमंत्री Nitish Kumar बदल रहे हैं? नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रंजन सिंह। आपको बता दें कि बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar इन दिनों अपने बयान को देकर लोगों को चौंका रहे हैं। जिस तरह से पेगासस का मामला हो या जातीय जनगणना को लेकर उनका बयान, तो कहीं ना कहीं इस पर सवाल खड़े हो रहे हैं कि क्या मुख्यमंत्री Nitish Kumar बदल रहे हैं। जिस तरह से पेगासस मामले पर मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने कहा है कि सदन में इस पर जो है बहस होनी चाहिए, और जिस तरह से जातीय जनगणना की मांग को लेकर तेजस्वी यादव के साथ उनके सुर मिल रहे हैं, तो क्या Nitish Kumar वाकई में ही बदल रहे हैं? आपको विस्तार से बताते हैं कि आखिर मुख्यमंत्री Nitish Kumar इस इन दिनों जो अंदाज है आखिर किस त, किस चीज को वो दर्शाता है। बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar अब कुछ बदले बदले नजर आ रहे हैं। खासकर पेगासस पर दिए गए बयान के बाद उनका अंदाज बदला नजर आ रहा है। Nitish Kumar ने फोन टैपिंग मामले की जांच के साथ संसद में इस पर चर्चा करने की जरूरत पर भी बल दिया। यही नहीं, उनके कामकाज के ढंग में भी बदलाव दिख रहा है। भले ही 2020 के चुनाव में उनकी पार्टी की सीटें कम हो गई हो, लेकिन उन, उनके कामकाज के तरीके में फर्क दिख रहा है। चाहे वो बालू माफियाओं के साथ साथ बड़े अधिकारियों पर कार्रवाई की बात हो या फिर आर्थिक अपराध इकाई के द्वारा अवैध कमाई करने वालों पर कार्रवाई करने का मामला हो। अवैध बालू कारोबार में तो उन्होंने अब तक की सबसे बड़ी कार्रवाई करते हुए सत्रह अफसरों को सस्पेंड किया है, जिसमें दो आईपीएस अधिकारी भी थे। मंगलवार को इसी सिलसिले में उन्होंने पांच जिलों का सड़क मार्ग से दौरा किया और कोरोना के इस दौर में प्रोटोकॉल का कितना पालन हो रहा है इसका जायजा लिया। 6 अगस्त को अनलॉक थ्री प्रक्रिया से पहले वो खुद जाकर कोशिश में रहे कि अब और कितनी ढील देनी है। Nitish Kumar ने छह साल बाद फिर से जनता दरबार की शुरुआत की है। जनता से सीधे मिलकर उनकी समस्या सुन रहे हैं और ऑन the spot उसका निवारण भी कर रहे हैं। Nitish Kumar 2005 से 2010 का कार्यकाल सबसे अच्छा माना जाता रहा है, लेकिन उसके बाद का कार्यकाल देखें तो 2010 से 2015 के बीच उन्होंने बीजेपी का साथ छोड़ा, आरजेडी का दामन थामा और 2015 से 2020 के दौरान आरजेडी का साथ छोड़ बीजेपी के साथ गए। कहने का मतलब इन दिनों कार्यकालों में काम का और राजनीतिक पर ज्यादा फोकस रहा है। यही वजह है कि Nitish Kumar 2020 से 2025 के अपने कार्यकाल के एक नया आयाम देना चाहते हैं। पेगासस मामला हो या फिर जातिगत जनगणना का सवाल, कम सीटें होने के बावजूद नीतीश ने बीजेपी को आईना तो दिखा ही दिया है। इन दोनों मुद्दों पर Nitish Kumar के विचार लालू यादव की पार्टी आरजेडी से मेल खा रहे हैं। इस बीच जेडीयू संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने नीतीश कुमार को पीएम मटेरियल भी बता दिया तो बीजेपी कोटे के मंत्री गठबंधन सरकार में कुछ दिक्कतों का जिक्र भी किया। लगभग यही स्थिति 2013 में भी हुई थी जब नीतीश कुमार ने बीजेपी का साथ छोड़ा था। तब बीजेपी चार सालों तक सत्ता से बाहर रही, लेकिन नीतीश कुमार हमेशा सत्ता में। हालांकि तब और अब की परिस्थितियों में बहुत अंतर है। आज केंद्र में बीजेपी की मजबूत सरकार है, लेकिन ये भी सोचना गलत नहीं कि 2019 की लोकसभा चुनाव में बम्पर जीत हासिल करने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कोरोना काल में कुछ कमजोर हुए हैं। खासकर बंगाल में बीजेपी की हार ने भी असर डाला है। यही वजह है कि सहयोगी भी अपनी बात रख रहे हैं। भले ही बीजेपी जातीय जनगणना नहीं चाहती, लेकिन नीतीश कुमार प्रधानमंत्री से मिलकर जातीय जनगणना कराने की मांग करेंगे। नीतीश कुमार की सबसे बड़ी चुनौती अपने पुराने फॉर्म में लौटने की है। साथ ही उनकी सरकार ने जो कदम उठाए हैं उसका सख्ती से पालन कराने की, फिर चाहे वो शराबबंदी का मामला हो या फिर भ्रष्टाचार का। 2020 से 2025 के कार्यकाल को मिला मिसाल बनाना है तो बहुत कुछ बदलने की जरूरत है, जिसकी शुरुआत उन्होंने कर दी है। तो क्या जिस तरीके से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जो आज काम करने के तरीके बदल गए हैं, बयान में बदलाव आ गया है, तो क्या वाकई ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कुछ बड़ा करने चाहते हैं या बड़ा करना चाह रहे हैं, उसकी तैयारियों में जुटे हैं? अब ये तो देखने वाली बात होगी कि जिस तरीके से प्रधानमंत्री कैंडिडेट की उपेंद्र कुशवाहा ने बात कर ली है, तो क्या, हालांकि मुख्यमंत्री ने कहा है कि हमें इसमें कोई दिलचस्पी नहीं है, लेकिन बिहार की सियासत में कब क्या कुछ पलट जाए ये कहना बेहद मुश्किल है। और भी अपडेट्स देंगे बने News4Nation के साथ। नमस्कार।